सो गाइस, तो अभी हम लोग जा रहे हैं मवेशी को बांधने के लिए कब्रिस्तान में। जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं, ये हमारे गांव का व्यू, काफ़ी खूबसूरत नज़ारा। तो चलिए आप लोग वीडियो में कंटिन्यू बने रहे। तो मैं लेके जा रहा हूँ इसको कब्रिस्तान में बांधना है, तो आप लोग वीडियो में कंटिन्यू बने रहे। यह है हमारे गाय और यह है हमारे गांव का मेन रास्ता कब्रिस्तान वाला, जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं। और यह है कब्रिस्तान का मेन गेट हमारे गांव का, और काफ़ी बड़ा कब्रिस्तान है। मैं आप लोगों को वीडियो में दिखाने की कोशिश करूंगा, तो आप लोग वीडियो में कंटिन्यू बने रहें। सो फाइनली हम कब्रिस्तान में पहुंच चुके हैं। हमारे गाय चल, इसको अभी उधर थोड़ा घास में बांधना है। और काफ़ी सारे लोग यहाँ पे लाते हैं गाय को बांधने के लिए। अभी सुबह सुबह का टाइम है तो एक दो तीन है, आगे जाके काफ़ी सारा आएंगे। अभी दोपहर के टाइम बहुत ज़्यादा भर जाता है पूरा कब्रिस्तान। ये आप देख सकते हैं काफ़ी बड़ा कब्रिस्तान है। सो गाइस, तो फाइनली पहुंच चुके हैं कब्रिस्तान में। जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं, ये पीछे सब कब्र है। यहीं पे सब गांव में जितने भी लोग मरते हैं तो यहीं पे लाके दफनाते हैं। तो काफ़ी बड़ा कब्रिस्तान है। तो यहीं पे हम लोगों को एक सुविधा और मिल जाता है कि गाय भैंस जो कुछ भी पालना हो तो यहीं लाके बांध देते हैं, घास फूस खा लेते हैं यहीं पे। तो एक ये भी सुविधा है हम लोगों का। तो चलिए आप लोग वीडियो में कंटिन्यू बने रहें, ताकि मैं आप लोगों को पूरा कब्रिस्तान दिखाने की कोशिश करूंगा। तो आप लोग वीडियो में कंटिन्यू बने रहें। एंड वीडियोस पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना गाइस, एंड दोस्तों के साथ भी शेयर कर देना। दुलाली का ये बहुत बड़ा कब्रिस्तान है। तो चलिए, और चैनल में पहली बार आए हैं तो subscribe कर लेना। आगे भी ऐसे ही बहुत अच्छे अच्छे ब्लॉग्स लाते रहेंगे, ताकि आप लोगों को भी जल्द से जल्द देखने को मिल जाए। तो चैनल को subscribe करके बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर देना। तो चलिए गाइस, आप लोग वीडियो में कंटिन्यू बने रहें। सो गाइस, फाइनली हमने गाय को बांध दिया है यहीं पे, जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं। तो बांध दिया हूँ, इसका काम मेरा हो चुका है। अब चलता हूँ धान के खेत के और देखता हूँ। दो तीन दिन पहले रोपा लगा के आया था और धूप के कारण क्या पता जल गया है। तो देख के आता हूँ, अगर जल गया है तो उसमें भी पानी भी चराना है। सो आप लोग वीडियो में कंटिन्यू बने रहे, मैं दिखाता हूँ। सो दोस्तों, फाइनली हम पहुँच चुके हैं खेत के और जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं हमारे पीछे पूरा खाली खेत है और इस साइड है धान वाला खेत जहाँ पर हम लोगों ने रोपा लगा दिया है। देख, आप देख पा रहे हैं कि पूरा खेत सूख चुका है, तो कैसे इस खेत पे धान हो पाएगा। तो देख रहा हूँ अगर जल गया है तो फिर बोर्डिंग लगाना पड़ेगा पानी डालने के लिए खेतों में। तो चलिए आप लोग वीडियो में कंटिन्यू बने रहे, मैं आप लोगों को दिखाता हूँ कि कहाँ कहाँ हम लोगों का खेत है, जहाँ जहाँ हम लोग धान लगाए लगा चुके हैं। और इस साइड पूरा खाली खेत है क्योंकि इस खेत में पानी नहीं था पहले। और दोस्तों अभी मॉर्निंग का व्यू देख देख पा रहे हैं आप लोग, काफ़ी खूबसूरत है मॉर्निंग का व्यू। तो मुझे तो काफ़ी अच्छा लग रहा है, हो कि आप लोगों को भी पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक कर देना। और गाइस आप लोग देख पा रहे हैं ये पूरा जो खेत देख पा रहे हैं, इस पूरे में धान लगा चुके हैं, लेकिन खेतों में पानी नहीं होने के कारण रोपा जल जा रहा है। तो मैं आप लोगों को अभी बैक कैमरे से भी दिखाने की कोशिश करूंगा कि कैसे कहां कहां रोपा जल चुका है। तो काफ़ी बड़ा बात है दोस्त, बहुत लोगों का यहाँ पर खेत है। तो हम लोग यहीं से धान और मूंग, मतलब बहुत सारी चीज़ जो किसान के होते हैं, तो सारी चीज़ इस खेतों से हम लोग उगाते हैं और काफ़ी अच्छा लगता है गाइस बा खेतों में। सो गाइस तो जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं वहाँ दिखाई दे रहा है पूरा लाल लाल सा, तो वहाँ का जो रोपा हमने लगाया था, बट पानी सूख होने के कारण वहाँ का रोपा जो है जल चुका है। जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं पूरा लाल लाल जैसा दिख रहा है और आगे वाला जो खेत में हरा हरा दिख रहा है ये बिल्कुल सही है। तो यही कुछ कारण था बारिश नहीं होने के कारण अब इन खेतों में हम लोगों को पानी चराना पड़ेगा। तो चलिए कोई बात नहीं, अब तो खेती करने से पानी भी चराना ही पड़ेगा, नहीं तो फिर पूरा जल जाएगा तो दोबारा से इसको फिर लगाना पड़ेगा। तो है गाइस, तो हमारे पीछे बैकग्राउंड काफ़ी अच्छा लग रहा है। तो सोच रहा हूँ कि आज का इस ब्लॉग को यहीं पे एंड करते हैं। I hope कि आप लोगों ने पूरा ब्लॉग देखा, मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को काफ़ी पसंद आया होगा। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को subscribe कर देना एंड दोस्तों के साथ व्हाट्सअप फेसबुक पे शेयर भी कर देना ताकि सभी लोग हमारे इस ब्लॉग को देख पाए। और गाइस आप लोगों से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि चैनल को अभी तक subscribe नहीं किया है तो चैनल को subscribe कर लेना एंड बेल आइकन को भी ऑल पे प्रेस कर देना ताकि जब भी कोई नई वीडियो अपलोड करूंगा तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच पाएगा और आप देख पाएंगे। तो चले गाइस आज के इस ब्लॉग को यहीं पे एंड करते हैं और फिर मिलते हैं अगले एक न्यू ब्लॉग के साथ। तो आप लोग कंटिन्यू हमारे साथ बने रहें।